Hello hi everyone welcome back to my YouTube channel. मैं हूं सुनीता। सो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बात करते हैं white tone powder और पोंड्स पाउडर, इन दोनों में क्या डिफरेंट है और हमें इसको इस इसको यूज करना चाहिए कि इसको यूज करना चाहिए, कब और किस टाइम यूज करना चाहिए और हमें इसे यूज करने से क्या होता है। तो हम बात करते हैं सबसे पहले white tone powder की, जो कि मुझे मार्केट में, लोकल मार्केट में या फिर कहीं पे भी मिल जाएगा आपको। ये है हमारा 125 का और 75 ग्राम है इसमें, और ये है हमारा 249 का और ये है हमारा 400 ग्राम। ये है हमारा 125 का है और 75 ग्राम है, और ये है हमारा 200, कितना आपको बताए थे, 250 का, और ये हमारा 400 ग्राम। तो अब इन दोनों को बताते हैं। एक्चुअली में क्या होता है कि हम कभी-कभी गलत पाउडर यूज करते हैं। इसको हमें यूज करना चाहिए, बट हमें नेक पे यूज करना चाहिए या फिर आप पीठ पे, शोल्डर पे, कहीं पे भी आप इसको यूज कर सकते हो, बट आप इसको फेस पे नहीं लगा सकते हो क्योंकि ये फेस पाउडर नहीं है। और हम लोग इसको गलत वे में यूज करते हैं, गलत तरीके से यूज करते हैं, वो भी फेस में यूज करते हैं। मोस्टली क्या था, मैं तो इसको नाइन्थ में पढ़ती थी तब तक मैं इसको यूज की हूँ। उसके <laughs> बाद मैंने इसको यूज करना शुरू किया, तब से मैं यही यूज कर रही हूँ। और अब दोनों को दिखा देते हैं। ये देखिए, हम थोड़ा सा ही ले रखे हैं और अपने फेस पे अप्लाई करेंगे। आप चाहे तो एक ब्रश की हेल्प से भी कर सकते हो। अभी आप देखिएगा कितना अच्छा है, पाउडरी है यार, ब्रश की हेल्प से नहीं कर सकते हो, सॉरी। ये देखिए, अब हम इधर इस पाउडर को यूज करेंगे। तो आप ये देखिए डिफरेंट क्या है, इसमें कोई डिफरेंट नहीं है। ये थोड़ा मोटा होता है और ये थोड़ा पतला होता है। इसका जो पाउडर होता है ये थोड़ा पतला होता है और इसमें महक के भी बहुत ही अंतर है। सो फ्रेंड्स, अगर आप कोई भी पाउडर यूज कर रहे हो तो आपको ज़रूरी है फेस पाउडर आप यूज करिए, ना कि बॉडी पाउडर आप यूज करिए, ठीक। इससे हमारे फेस पे अगर हम पाउडर ये भर भर के पाउडर लगाएंगे तो पता है क्या हो जाएगा, स्किन कैंसर हो जाएगा, फेस के स्किन पे कैंसर हो जाएगा। तो हमें भर भर के ये पाउडर नहीं लगाना है और फेस पे तो बिल्कुल नहीं लगाना है, ठीक। आई आपको मेरी बात समझ में?
सो फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होगे तो कर लेना, वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा।